हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि एक बार भी ब्याई हुई नई पडिया व बछिया यदि हीट में नहीं आई है तो उसको हीट में कैसे लाएं, यानी 100% आप अपनी पडिया व बछिया को हीट में ला सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताया जाएगा कि यदि आपकी पडिया व बछिया हीट में क्यों नहीं आ रही हैं। बहुत से इस तरह की मेरे पास कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर हमारी पडिया बच्चियाँ हीट में नहीं आ रही हैं, शरीर से भी वज़न ले चुकी हैं, कई तो ऐसी हैं जिनमें शरीर में अच्छा वज़न ले चुकी हैं फिर भी वो हीट में नहीं आ रही हैं, तो उसे क्या देना चाहिए, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। यदि आप उस तरीका को अपनाएंगे तो आपकी पडिया बच्चियाँ हीट में भी आएगी, साथ ही साथ हीट में आने के बाद Conceive भी होगी। ऐसा नहीं है कि गाभिन नहीं होगी, गाभिन भी होगी, उसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। और बहुत इस तरह की जो हम फील्ड में देखते हैं इस तरह के केस अब देखने को मिल भी रहे हैं कि हमारी पडिया बच्चियाँ हीट में नहीं आ रही है, क्या करें, कौन सी टेबलेट दें। कई तो इस तरह के हैं कि टेबलेट व पाउडर दे चुके हैं फिर भी वो हीट में नहीं आ रही हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए। वीडियो लंबी होगी, स्किप करके मत देखना, पूरा देखना, बहुत ही सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाएगी। तो जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं, चाहे वेटरनेरियन हो या पशुपालक हो, तो पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है, क्योंकि vet pet and cattle channel आपके लिए बहुत ही सही जानकारी लेकर के आता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपका जो पडिया है, बच्चे हैं, शरीर से स्वस्थ हो रही हैं, अच्छी मोटी हो रही हैं, मोटी ताज़ा हो रही हैं, फिर भी हीट में नहीं आ रही हैं, तो भी आपको दिक्कत हो सकती है आपके पडिया बच्चा में। यदि आपकी पडिया बच्चियाँ हीट में यदि वज़न नहीं ले रही हैं, कमज़ोर हैं, वेट गेन नहीं है, वज़न कम रह गया है, तो भी आपकी वो हीट में नहीं आ पाती हैं। साथ साथ यदि आपकी उसकी जो बच्चेदानी का विकास, कई बार तो वज़न तो ले लेती हैं, उसके इंटरनल ऑर्गन है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से संबंधित जो ऑर्गन है वह डेवलपमेंट नहीं हो पाते हैं, यानी परिपूर्ण विकास नहीं हो पाता है, तो भी आपकी जो पडिया बच्चियाँ हीट में नहीं आती हैं। जब हीट में नहीं आती हैं तो यदि आपके पास यदि नज़दीक यदि कोई पशु चिकित्सक या वेटरनेरियन होता है, उसको कई बार दिखाते हैं दिखाते हैं तो वो आपको चेक करके बताते हैं कि इसके बच्चेदानी का विकास नहीं हुआ है। फिर वो पाउडर लिख के जाते हैं, फिर भी आप देते हैं, फिर भी उनको रिजल्ट नहीं मिल पाता। तो उस स्थिति के दौरान आपको क्या करना चाहिए, देखो मैं आपको कुछ इस तरह के इंजेक्शन बताऊंगा। यदि वह इंजेक्शन यदि आपके पास यदि कोई नज़दीक पशु चिकित्सक है या कोई वेटरनेरियन है तो उनकी सहायता के द्वारा आप ये इंजेक्शन उस पशु को लगा सकते हैं और आप अपनी जो पडिया व बच्चिया को हीट में ला सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको करना है उसकी डीवर्मिंग। देखो डीवर्मिंग किए बिना आप कोई भी जो दवाई है आपकी जो पडिया बच्चा को यदि हीट में लाना चाहते हैं तो ना दें, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। जब तक यदि आपके पशु में इंटरनल पैरासाइट यानी आंतरिक परजीवियों का खात्मा नहीं होगा, तब तक यदि आप अपने पशु को कोई भी या किसी भी तरह की यदि जो मेडिसिन यदि आप देते हैं, चाहे वो पाउडर हो या लिक्विड हो या इंजेक्टेबल हो, आपको उतना बेटर रिजल्ट नहीं मिल पाता है। आप डीवर्मिंग के तौर पर आप कोई भी किसी भी कंपनी की अच्छी कंपनी हो जिसमें साल्ट हो, कोई भी किसी तरह का साल्ट आप अपने जो पडिया बच्चा हीट में नहीं आ रही है तो आप दे सकते हैं, उसमें आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। जैसे आप उसकी डिवर्मिंग करा देते हैं तो उसके बाद में आप अपनी पडिया बच्चिया को जो मैं एक विटामिन का इंजेक्शन बताऊंगा, वह इंजेक्शन आप अपने पशु चिकित्सक या वेटरनेरियन के द्वारा ज़रूर लगवा लें। जिस प्रकार से विटामिन है वी फाइव इंजेक्शन, जिसमें iodised vitamin A D three E injection आता है, ये इंजेक्शन बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आप ये कई इस तरह कह सकते हैं, सर ये इंजेक्शन आप कई बीमारियों में बताते हैं। देखो ये इंजेक्शन ऐसा नहीं है कि एक बीमारी में काम करता है, कई बीमारियों के अंदर इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, बट रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिलता है। रही बात यदि वी फाइव इंजेक्शन नहीं मिल रहा है तो इस साल्ट का यदि कोई भी इंजेक्शन अच्छी कंपनी का हो जो आयोडाइज्ड विटामिन ए डी थ्री हो, वह इंजेक्शन आप उस पशु को पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर यानी मांस में ये इंजेक्शन लगवाना है, जो इस तरह का इंजेक्शन आता है। ये इंजेक्शन क्या करता है कि यदि आपके पशु में रिप्रोडक्टिव से संबंधित यदि ऑर्गन में कोई भी दिक्कत है तो उसकी कंट्रोल करता है, उसको विकास करता है, डेवलपमेंट करता है। रही बात यदि आपके पशु में कहीं पर यदि वजन कम रह गया है, किसी भी अंग का बॉडी वेट यदि शरीर का या ऑर्गन का डेवलपमेंट नहीं हुआ या वेट नहीं लिया, तो उसको वेट बढ़ाने में भी ये इंजेक्शन काम करता है। तो ये इंजेक्शन आप उस पशु को ज़रूर लगवा लें। रही बात वी फाइव इंजेक्शन के बारे में यदि पूरी जानकारी लेनी है तो मेरे channel vet pet and cattle जो इस चैनल है, इसी चैनल पर डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। ये इंजेक्शन भी आप लगवा लें। साथ में आपको उस इंजेक्शन के साथ आपको फास्फोरस का इंजेक्शन, जिस प्रकार से टोनोफोस इंजेक्शन या यूरिमिन इंजेक्शन या फास्फोरस के अदर कंपनी के जो कोई भी इंजेक्शन है जिसमें फास्फोरस हो, जिस प्रकार से टोल्डिमफोस सोडियम हो, सोडियम एसिड फास्फेट हो, वह इंजेक्शन आप अपनी पडिया बछिया को ज़रूर लगवा लें। ये इंजेक्शन 15 एम एल से लेकर के 20 एम एल इंट्रामस्कुलर, आपको इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन लगाना है। ये दोनों इंजेक्शन आपको साथ में लगाने हैं, यानी एक साइड आपको वी फाइव इंजेक्शन, एक साइड आपको ये इंजेक्शन, और फिर आप इस इंजेक्शन को एक सप्ताह बाद में आपको और लगाना है। एक सप्ताह लगा दिया, फिर एक सप्ताह बाद में आपको और लगाना है। इस तरह से दो सप्ताह में आपको एक कंटिन्यूटी दो बार ये इंजेक्शन लगाने। फिर आप तीसरे सप्ताह में जाते हैं तो तीसरा सप्ताह में जाते ही आपको जो ये ओवलेंटा किट है, जिस प्रकार से ये ओवलेंटा किट आता है, ये किट आप अपने जो दे सकते हैं अपनी पडिया बच्चिया को, जिसमें इस तरह की जो टेबलेट आती हैं, जो नीली वाली जो टेबलेट आती हैं, कॉपर कोबाल्ट की जो टेबलेट आती हैं, वह टेबलेट आप उससे अपनी पडिया बच्चिया को पहले दे देनी है। जो बीच वाली टेबलेट टेबलेट है, जो वाइट टेबलेट है, वह आपको 15 से 20 मिनट बाद में आपको किसी भी गुड़ की डली के साथ मिला करके या गुनगुने पानी के साथ मिला करके आप उसे दे सकते हैं, किसी में भी मिला करके आप दे सकते हैं। इस तरह से यदि आपको जब तीन दिन इस किट को देते हो जाएँ, यानी आपको तीन दिन हो गए, तो तीन दिन जैसे यदि आपने ये टेबलेट दे दी तो तीसरे दिन आपको ये इंजेक्शन, आपको जो जोलकोल डी आता है, डीक्लोप्रोस्टिनोल साल्ट का जो इंजेक्शन है, जिस प्रकार से केरस का है, ये इंजेक्शन आपको जो किट दे रहे हैं उस किट के तीसरे दिन यानी एक दो तीन तीन दिन आपको किट देते होंगे तो शाम को आपको ये इंजेक्शन उस पशु को लगवा लेना है, दो एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन लगवा देना है। और फिर जो किट आपको चौथा पांचवा वह आपको देना ही। ये इंजेक्शन लगाने के बाद में वो किट दे रहे हैं तो उसके बाद में आपका पशु हीट में आ जाएगा। हीट में कब आ जाएगा? या यदि आपका पशु 10 दिन के भीतर भीतर हीट में आ जाएगा, कई बार बहत्तर घंटे के अंदर हीट में आ जाता है, कई बार 10 दिन के भीतर हीट में आ जाता है। बहुत ज़्यादा आपको गहरी दवा नहीं बता रहा हूँ मैं आपको, इस तरह की जो पडिया बच्चा के अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, हीट में आ जाएगा। जैसे आपकी पडिया बच्चियाँ हीट में आ जाती हैं तो आप एआई करवा सकते हैं, नेचुरल करवा सकते हैं। एआई या नेचुरल करवाते समय आप उससे बुरसेलिन साल्ट का ढाई एम एल का इंजेक्शन आपको जरूर लगाना है। जिस प्रकार से गायनारिच है, रिसेप्टाल है, वो ढाई एम एल इंजेक्शन लगा कर के उसके बाद में उसकी ए, तीन से चार घंटे या चार से छः घंटे बाद में एआई व नेचुरल आप करा लेना है। आपकी जो गाय भैंस है वह हंड्रेड परसेंट तक गाभिन हो जाएगी यदि आप इस विधि से यदि आप करेंगे। फील्ड के अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। यदि आपके पशु में यदि मेजर दिक्कत है और भी यदि दिक्कत हो गई हार्मोनल और इंटरनल ऑर्गन या इन्फेक्शन यदि आपके पशु में हो गया है तो वह इन्फेक्शन के लिए आपको अदर ट्रीटमेंट कराना होता है यदि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो गई है। लेकिन जो फर्स्ट ब्यावंत है, जो या फर्स्ट जो बर हीट में आने वाली जो पडिया बच्चे हैं उनमें यदि आप इस तरह से करेंगे ज़्यादा इन्फेक्शन होता नहीं है। लेकिन यदि आप इस तरह से इनका ट्रीटमेंट करवाएंगे तो आपको ज़रूर हीट में आ जाएंगे। देखो बहुत ही आपको सही सटीक जानकारी दी गई है। सिर्फ आपको जो जो मैंने इंजेक्शन बताए वह इंजेक्शन आपके पशु चिकित्सक के लगवा लें, डिवर्मिंग करवा लें, साथ में जो ये इंजेक्शन भी लगवा लें। ये वीडियो जितना हो सकता है वेटरनरी असिस्टेंट या पशुपालक उनके साथ शेयर कर दें यदि उनमें पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो गई है तो। रही बात यदि आपको All Veterinary Medicine के बारे में यदि आपको जानकारी लेनी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। जो मेरा नया चैनल है the Choudhary Rar है ब्लॉगिंग चैनल, उस पर जाकर के देख सकते हैं। पूरी Veterinary Medicine के बारे में जानकारी दी गई है। वहाँ पर आपको किसी भी तरह की कोई भी दवाइयाँ के बारे में कौन कौन सी जो वेटरनरी मेडिकल एजेंसी या वेटरनरी में कौन सी दवाइयाँ आती हैं उनके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। तो उस चैनल को भी आप Subscribe कर सकते हैं। इसी तरह से मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।